आज प्रदेश की सबसे हॉट सीट रोहतक को लेकर हम चर्चा करेंगे और एक गलती वो दीपेंद्र हुड्डा पर कैसे भारी पड़ सकती है और क्या कुछ चूक यहाँ पे हो सकती है, इस सब चीजों पर विस्तार से चर्चा करेंगे। नमस्कार, मैं हूं अरुण कुमार आपके साथ और इस विशेष चर्चा में हमारे साथ जुड़ेंगे Khari Khari News से कुलदीप श्योराण जी। कुलदीप श्योराण जी, हम लोग पिछले काफी समय से हरियाणा का दौरा कर रहे हैं और हर सीट को बहुत बारीकी से देख रहे हैं। रोहतक लोकसभा की अगर बात करें तो एक चीज मेरे मन में बार-बार आ रही है, क्या देवीलाल तो नहीं बन जाएंगे दीपेंद्र हुड्डा?
अरुण, आपने सही बात की। रोहतक का चुनाव इस बार काफी मायने रखता है। ये चुनाव जहां बीजेपी के लिए 10 की 10 सीटें जीतने में रोड़ा है, वहीं hooda family के लिए भी आर पार का चुनाव है, क्योंकि इस चुनाव में अगर दीपेंद्र हुड्डा जीत जाते हैं तो वो दोबारा से बड़ा रसूख हासिल करेंगे और अगर दीपेंद्र हुड्डा हार जाते हैं तो उनका दूसरा देवीलाल बनने का खतरा पैदा हो जाएगा।
किस तरह से रहेगा ये खतरा, कुछ बताएंगे? थोड़ा इतिहास के पन्ने कुरेदने पड़ेंगे, पलटने पड़ेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। अरुण, क्या था कि जो रोहतक की जो पॉलिटिक्स है वो उन्नीस सौ नवासी स्टार्ट होती है। उन्नीस सौ नवासी में देवीलाल ने रोहतक से चुनाव लड़ा और वो लगभग साढ़े तीन लाख वोट हासिल करके बड़ी जीत दर्ज की और देश के उप प्रधानमंत्री बने। ये अलग बात है कि उन्होंने उस सीट के बजाय सीकर की सीट को उन्होंने चुना, लेकिन उस सीट की जीत के मायने ये रहे कि वहां पर देवीलाल का गढ़ माने जाने लगा और देवीलाल भी और कॉन्फिडेंस हो गए कि रोहतक के लोग तो मेरे ही हैं, मुझे उनसे कोई खतरा नहीं है। लेकिन वही देवीलाल भूपेंद्र हुड्डा के हाथों लगातार तीन चुनाव हार गए, उन्नीस सौ इक्यानवे का, उन्नीस सौ छियानवे का और उन्नीस सौ अट्ठानवे का चुनाव भी हारे। तो तीनों चुनाव में कह सकते हैं कि देवीलाल के मुकाबले भूपेंद्र हुड्डा का कद काफी कम था, लेकिन देवीलाल को ओवरकॉन्फिडेंस ने हराया और इसलिए वो इक्यानवे का चुनाव भी हारे और छियानवे का चुनाव भी हारे और अट्ठानवे का चुनाव भी हारे। लेकिन खास बात यह भी है कि जहां उन्नीस सौ अट्ठानवे का चुनाव था वो जो है भूपेंद्र हुड्डा सिर्फ तीन सौ इक्यानवे वोटों से हारे। ऐसे उनको ये लगा कि भी वो अब किसी को भी हरा सकते हैं। तो उन्नीस सौ निन्यानवे के चुनाव में क्या हुआ कि उनके सामने जनता दल ने प्रत्याशी उतारा इंदर सिंह को। भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने सोचा कि इंदर सिंह मेरे मुकाबले कहाँ टिकेंगे, कि जब तीन बार देवीलाल को हरा दिया है तो उस कंडीशन में इंदर सिंह कहाँ टिकेंगे।
क्या है, कहाँ टिकेंगे,
लेकिन उन्हीं इंदर सिंह ने उन्हें एक लाख चौवालीस हजार वोटों से हरा दिया। उनसे बड़ा झटका लगा, बड़े परेशान हुए भूपेंद्र हुड्डा। तो उसी तरह से तीन चुनाव दीपेंद्र हुड्डा भी जीतने के बाद दो हज़ार उन्नीस में चुनाव हारे हैं।
और कॉन्फिडेंस
उनका उम्मीद नहीं थी कि चुनाव हार जाएंगे, लेकिन वो सात हजार वोटों से अरविंद शर्मा से चुनाव हार गए। अरविंद शर्मा भी हाँ महज जो है बीस दिन पहले वहां पर आए हैं, नॉमिनेशन भरा, चुनाव जीत गए।
जो बाहर से आके वहां चुनाव लड़ रहे थे।
उनको भी लाइटली लिया गया।
हम्म, हम्म।
दीपेंद्र हुड्डा को ये लगता था कि मैंने इतने काम कर रखे हैं, मेरे पास में लगभग पांच लाख वोट हैं और मैं नहीं हार सकता हूं।
हम्म।
लेकिन उनके ओवरकॉन्फिडेंस ने उन्हें उसी तरह से हराया जिस तरह से देवीलाल हारा करते थे। इसलिए हम कह रहे हैं कि ओवरकॉन्फिडेंस में आकर या एक चूक के चलते दीपेंद्र हुड्डा दूसरे देवीलाल बन सकते हैं।
लेकिन बड़ी बात थी जिस तरह से <laughs> जब ये हार और जीत का ये चीजें तय हुई तो बात आ रही थी कांग्रेस की तरफ से कि बीजेपी ने जो है धोखे से हराया उन्हें।
देखिए, अगर हम इस बात की हम चर्चा करेंगे तो आप फिर तो ये देवीलाल के साथ भी धोखा हुआ था। आपको ये बता दें कि देवीलाल जहां उन्नीस सौ इक्यानवे में तीस हजार वोटों से हारे थे, वहीं उन्नीस सौ छियानवे में वो लगभग चौबीस सौ वोटों से हारे थे और जो तीसरा चुनाव तो तीन सौ इक्यानवे वोटों से हारे थे। और खास और खास बात यह है कि तीनों ही चुनाव के अंदर, खासतौर पर जो छियानवे और अठानवे के चुनाव थे, उसमें तो देवीलाल का जो हार जीत का अंतर था वो रद्द हुए वोटों से कई गुना कम था।
बिल्कुल बिल्कुल क्लोज फाइट थी।
जहां उन्नीस सौ अट्ठानवे के चुनाव में लगभग सोलह हजार वोट कैंसिल हुए थे।
अच्छा, सोलह हजार वोट कैंसिल कर दिए गए थे।
और कहा जाता है कि कहीं ना कहीं ऊपरी दबाव के चलते प्रशासन ने उन देवीलाल को मिले वोटों को कैंसिल किया और वो लगभग पंद्रह हजार वोटों से चुनाव जीत रहे थे, लेकिन उनको जानबूझकर उनको हराया गया और तीन सौ इक्यानवे वोटों से उनको हारा हुआ डिक्लेयर किया गया। तो दीपेंद्र हुड्डा के लिए भी सबसे बड़ी बात यह है कि अगर वो दो हज़ार उन्नीस के मुकाबले में अपनी गलतियों को सुधारेंगे, दो हज़ार चौबीस का चुनाव वो पूरे दिल से लड़ेंगे, अपनी गलतियों से सबक लेंगे, तो वो जीतने की क्षमता भी रखते हैं, अवसर भी रखते हैं और मौका भी रखते हैं। लेकिन अगर ओवरकॉन्फिडेंस का शिकार हो गए तो उन हालात में उनके लिए भी दिक्कतें खड़ी हो सकती हैं और वो दूसरा चुनाव हार भी सकते हैं।
ओवर कॉन्फिडेंस के साथ कहीं ना कहीं उनको ऐसी मजबूत एक टीम की जरूरत है जो वहां पे चीजें मैनेज कर सके उनकी अनुपस्थिति में, क्योंकि बड़ी बात ये होती है कि कई बार ना ऐसा जमावड़ा उनके चारों ओर हो जाता है जिससे जो आम वोटर है, आम मतदाता है, वो उन तक नहीं पहुंच पाता और थोड़ा सा ये महसूस होता है कि कहीं ना कहीं वो अलग तरह के ऑरा में है।
देखिए, हकीकत तो ये है कि रोहतक पार्लियामेंट में वोट बैंक सिर्फ हुड्डा परिवार का है, जो कुछ और जो साथी नेता हैं उनका छोटा छोटा पर्सनल वोट बैंक है, लेकिन नब्बे परसेंट वोट बैंक है वो हुड्डा परिवार का है, डायरेक्ट कनेक्ट है।
हम्म, डायरेक्ट कनेक्ट है लोग उनके उनसे।
लेकिन अब दीपेंद्र हुड्डा के लिए सबसे बड़ी जो जरूरी चीज है वो थर्ड आई की है। थर्ड आई का मतलब है निगरानी की। उनके साथ में कुछ ऐसे लोग होने चाहिए जो नौ के नौ हलकों के बारे में उन्हें बिल्कुल सही रिपोर्ट दे सकें, कहाँ पर उन कमजोर हो रहे हैं, कहाँ पर आगे बढ़ रहे हैं, कौन से गांव में, कौन से कास्ट में, कौन से एज ग्रुप में, कहाँ कहाँ क्या चेंज हो रहे हैं। क्योंकि बीजेपी का जो चुनाव लड़ने का तरीका है वो प्रोफेशनल तरीका है और बीजेपी के उस पूरे पूरे सिस्टम से लड़ने के लिए दीपेंद्र हुड्डा को भी अपना मजबूत सिस्टम बनाना पड़ेगा, तभी वो बीजेपी के बराबर की टक्कर ले सकते हैं।
हम्म,
क्योंकि जो पिछला अंतर था उनको ये जहां को जीतने के लिए अरविंद शर्मा के साढ़े तीन हजार वोट कम करना जरूरी है या अपने सात हजार वोट ज्यादा करना जरूरी है। लेकिन बीजेपी भी इस ताक में है कि वो अपने वोट कैसे बढ़ाए, क्योंकि खाली वो भी नहीं बैठी है। बीजेपी ने नौकरियों के जरिए रोहतक पार्लियामेंट के अंदर कहीं ना कहीं एक बड़ा एक सिस्टम बनाया है, उसके बारे में हम किसी अलग खबर में चर्चा करेंगे विस्तार से कि वो इम्पैक्ट क्या है और उस इम्पैक्ट के बारे में आज हाई कोर्ट में सुनवाई हो रही है। अगर उसमें आज नौकरियों से नौकरियों से स्टे हट गया तो फिर रोहतक पार्लियामेंट में एक बड़ा बदलाव आएगा जो वहां के परिणाम को फिर से बदलने का काम कर सकता है।
फैसला गया,
लेकिन दीपेंद्र हुड्डा जहां पर खड़े हैं उनके पास में ही जीत है और दूसरी तरफ हार भी है। वो एक कहते हैं कि एक तरफ जो है मामूली सा बारीक सा रास्ता है, एक तरफ जो पक्की सड़क है, दूसरी तरफ खाई है। अब देखने की बात है कि हाईवे पर चढ़ेंगे या दोबारा से हार की खाई में गिरेंगे।
बिल्कुल बड़ी बात है। लेकिन अगर बात करें बीजेपी हर तरह से जो है वो चीजें चाह रही है कि हम ये रोहतक लोकसभा भी जीते, इसको इसको लेकर क्या कुछ ऐसे सरप्राइज चेहरे भी आ सकते हैं?
देखिए, बीजेपी के पास जहां वर्तमान जो सांसद अरविंद शर्मा वो आज भी मजबूत दावेदार हैं, उनकी कहीं ना कहीं नेगेटिविटी ज्यादा नहीं है और खास बात उनको मोदी के नाम के वोट मिल रहे हैं। लेकिन इसके अलावा बीजेपी भी चाह रही है कुछ कि ऐसा सरप्राइजिंग फेस लाया जाए जो अरविंद शर्मा से भी ज्यादा इंपैक्ट कर सके, जो चौंकाने का काम कर सके और जिसके खिलाफ बोलने के लिए हुड्डा परिवार के सामने उनके पास कुछ भी चीज ना हो। ऐसे सरप्राइजिंग फेस के पास उनके पास तीन फेस हो सकते हैं। पहला बीजेपी के लिए बाबा बालकनाथ एक सरप्राइजिंग फेस हो सकते हैं, वो बोहरमठ के उत्तराधिकारी हैं, वो वहां के सरदार हैं और रोहतक और आसपास के लगभग पचास गांव के अंदर डेरे की मान्यता है, लोग उनके पैरों को छूते हैं, उनके खिलाफ हुड्डा परिवार नहीं बोल पाएगा। इसके साथ जो कोसली विधानसभा क्षेत्र है जिसने दीपेंद्र हुड्डा को पचहत्तर हजार वोटों से हराया, अगर बाबा बालकनाथ वहां से प्रत्याशी बनते हैं तो वो लीड एक लाख वोटों की भी हो सकती है, क्योंकि कोसली जो विधानसभा क्षेत्र है वो पूरी तरह से अहीर बहुल क्षेत्र है, नॉन जाट बहुल क्षेत्र है, तो वहां पर दीपेंद्र हुड्डा को ज्यादा मार पड़ेगी। तो एक बड़ा सरप्राइजिंग फेस है। दूसरा सरप्राइजिंग फेस है रणदीप हुड्डा, एक्टर हैं, अभिनेता हैं और रोहतक के रहने वाले हैं, उनका अपना बड़ा फॉलोइंग वर्ग है और वो सरप्राइजिंग फैक्टर हो सकते हैं। वो आजकल बीजेपी के साथ नजदीकियां भी दिखा रहे हैं, अगर उनको बनाया तो भी दीपेंद्र हुड्डा के लिए परेशानियां खड़ी कर सकते हैं। तीसरे फेस हो सकते हैं विनोद शर्मा, क्योंकि पिछली बार विनोद शर्मा ने भी ब्राह्मण जो एक लामबंदी है उसके जरिए ही दीपेंद्र हुड्डा को हराने का काम किया था। अगर विनोद शर्मा आते हैं तो विनोद शर्मा का कद अरविंद शर्मा से भी बड़ा है और विनोद शर्मा के खिलाफ भी ना भूपेंद्र हुड्डा बोल पाएंगे ना दीपेंद्र हुड्डा बोल पाएंगे।
वो तो पुराने मित्र रहे उनके।
वो वही तो चीज है ना कि कई ऐसी मजबूरियां हैं जिसके चलते भूपेंद्र हुड्डा, दीपेंद्र हुड्डा उनके खिलाफ नहीं बोल सकते हैं। अगर वो नहीं बोलेंगे अगर वो तो उस कंडीशन में फिर जो है चुनाव फिर फंस सकता है। यानी बीजेपी के पास plan A, plan B, plan C, plan D सारे तैयार हैं, लेकिन दीपेंद्र हुड्डा के पास सिर्फ एक प्लान है, प्लान ए जीत का।
बिल्कुल बड़ी बात है। तो दीपेंद्र हुड्डा के लिए ये करो मरो वाली स्थिति है। और जैसा कि शोरान साहब ने बताया कि देवीलाल जो है बहुत ही कम अंतर से हारे थे और ओवर कॉन्फिडेंस या फिर कहें कि कोई ऐसी चूक जो है वो हार का कारण बन सकती है। लेकिन फिलहाल जो है वो जिस तरह से माहौल चल रहा है, अगर बात करें सर आज कहाँ पे टिका है, अगर आज एकदम क्लियर तस्वीर हम देखें, अभी तो दूसरी सीटों पर इतना चुनाव शुरू नहीं हुआ, लेकिन रोहतक पर जो है वो मार्किंग और धड़ाधड़ चीजें शुरू हुआ है।
देखिए उनके आगे आज की तारीख में तो दीपेंद्र हुड्डा की टीम ही एक्टिव है, दीपेंद्र हुड्डा के लोग ही फील्ड में जा रहे हैं, वोट मांग रहे हैं, दीपेंद्र हुड्डा पूरी फील्डिंग लगा रहे हैं। बीजेपी भी मैदान में नहीं है। बीजेपी जिस दिन लिस्ट जारी करेगी आठ या नौ तारीख को, उसके बाद ही पता लगेगा कि बीजेपी का चेहरा कौन आता है, बीजेपी की रणनीति क्या रहेगी और बीजेपी क्या खेल खेलेगी।
बिल्कुल।
बीजेपी चीजों को चुनावी लेवल पर मैनेज कर चुकी है, बूथों को मैनेज कर चुकी है। अब वो सिर्फ फेस क्या डिक्लेयर करेगी, उसके बाद ही रोहतक विधानसभा का लेख साथ साथ बाकी के आठ जो हलके हैं उनका भी तस्वीर खुलेगी। आपको ये भी बता दें कि 2019 के चुनाव में जहां दीपेंद्र हुड्डा को चार हलकों में मात मिली थी, वही पांच में उनको जीत मिली थी। तो जो चार हलके थे, चाहे वो कलानौर है, चाहे वो रोहतक है, चाहे वो बहादुरगढ़ है और चाहे वो कोसली है, इन चारों विधानसभा क्षेत्रों में दीपेंद्र हुड्डा के लिए तीन विधानसभा क्षेत्र ऐसे हैं जो उनके लिए लगता है कि वो उनसे बढ़त ले लेंगे। जैसे बहादुरगढ़ है, वहां लगभग छप्पन सौ वोटों की उनको हार मिली थी, कलानौर में साढ़े चार हजार वोटों की हार मिली थी और रोहतक के अंदर लगभग दस से पंद्रह हजार वोटों की उनकी हार हुई थी। तो वो कैलकुलेशन लगा रहे हैं कि वो कैसे वोटों को कम करें, कैसे हार को जीत में बदलें। दीपेंद्र हुड्डा ने रोहतक में डोर टू डोर कार्यक्रम भी चलाया, लोगों से नजदीकियां बढ़ाने का काम किया, इमोशनल अटैचमेंट भी बढ़ाने का काम किया। अब देखने के बाद इसका इंपैक्ट क्या आता है, क्योंकि दीपेंद्र हुड्डा को पता है, देखो वो भी समझदार हैं, उनको पता है कि अगर आप चुनाव हार गए तो फिर भारी नुकसान हो जाएगा, वो मुख्यमंत्री पद के दावेदार हैं, अगर चुनाव जीते हैं मोदी की आंधी में तो बड़ा कद बनता है, लेकिन अगर बाई चांस किसी वजह से चुनाव हार जाते हैं तो उनका सीएम बनने का सपना भी टूट सकता है, यानी एक चूक उनके पूरे सियासी करियर को खराब कर सकती है।
हम्म, हम्म। बिल्कुल, बहुत बड़ी बात है, सिर्फ एक चूक वो सियासी एकदम से सब कुछ खत्म कर सकती है, सियासत खत्म कर, कर सकती है। लेकिन बड़ी बात है दीपेंद्र हुड्डा जिस तरह से अब हाल फिलहाल में कैंपेन चला रहे हैं और डोर टू डोर भी जा रहे हैं, लोगों के पास भी जा रहे हैं, इमोशनली लोगों से कनेक्ट हो रहे हैं, ये एक आ, उनको फायदा हो सकता है इस चीज का। और फिलहाल तो जो है अभी बीजेपी का कोई प्रत्याशी आया नहीं है, लेकिन बीजेपी जिस तरह से बताया था कि ए बी सी डी हर तरीके से हर प्लान पे वो काम कर रही है। आप इस बारे में क्या सोचते हैं? क्या दीपेंद्र सिंह हुड्डा देवीलाल वाली गलती कर सकते हैं या फिर दीपेंद्र हुड्डा इमोशनली कनेक्ट होके भारी बहुमत से रोहतक लोकसभा सीट को जीतेंगे? इसका फैसला जनता तय करेगी। और आप भी कमेंट करके हमें जरूर बताएं और लगातार अपडेट्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहें।